तो आज की वीडियो होने वाली बहुत इंट्रिस्टिंग तो ये वीडियो सुरू से लेके लस्तक जरूर देखेगा क्योंकि आज कि इस वीडियो में हम करने वाले ओपो रैनॉज 6 प्रो 5G की अन्बॉक्सिंग देते हैं आपको फर्स्ट इंप्रेशन बताते हैं क्या-क्या कहीं बोल दे रहा हूं जिद लेने वाला है तो बिना समय को है चली देखते हैं क्या-क्या कॉंटेंट देखने को मिल जाता है बॉक्स के अंदर और कैसा हाई ये स्मार्टफोन और कितने बजट में आया है ये स्मार्टफोन इसके बारे में भी हम इसी वीडियो के अंदर बात करेंगे हाई गाइस मेरा नाम है कमल करता हूं सभी का स्वागात एक नई और इंट्रेस्टिंग वीडियो में वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर तो करिए गाई साथी साथ भाई के चलो को सस्क्राइब भी करिएगा और हाँ बैल आइकन दबाना तो बिल्कुल भी बॉक्सिंग देख लेते हैं क्या क्या कॉंटेंट देखने को मिल जाता है उससे पहले बॉक्स की डिजाइन के बारे में बात करो तो ऑसम है और यहां पर सबसे उपर हमें देखने को मिल जाता है उपर की साइड कुछ देखने को नहीं मिलता है उपर की साइड की बात करो तो उपर की साइड हमें जहाँ यहाँ पे कुछ डीटिल्स देखने को मिल जाता है आप चाहो तो वीडियो को पॉस करके देख सकते हो पीछे की साइड अगर मैं बात करूँ तो पीछे की साइड हमें कुछ देखने को नहीं मिलता है हाला कि यह जो वैरियंट है वह 12256 जीव दिजाइन और क्वालिटी के बारे में बात करूँ तो वह भी बहुत ही आउसम देखने को मिल जाता है अब चलिए फटा फट चे अपने स्मार्टफोन को हम बाहर निकाल लेते हैं तो यहाँ पे हमें बॉक्स हटाते ही सबसे पहले हमें जो देखने को मिल जाती है तो अब बात करूँ तो मुझे काफ़ी ज्यादा लाइट बेट रगा और स्मार्टफोन को रख देते हैं साइट और देख लेते हैं अपने और भी कॉंटेंट को तो यहाँ इसको हटाते ही सबसे पहले हमें देखने को मिल जाता है हमारा चार्जर जो है 65 वाट का सूपर फास चार्जर के और वैसे चार्जर का विट जहाँ जादा है और दूसरी चीज़ अगर यहाँ पर मैं देखने को मिलता है वह यह फोन है जो है टाइप-C यह मुझे काफी कमालगी चीलिगी कि 3.5 वाम का जैक हमें स्मार्टफोन में नहीं देखने को मिलेगा और यहाँ पर को कि लिड में क्या-क्या चीज़ देखने को मिल जाती है तो फटा-फट से निकाल लेते हैं बाहर और यहाँ पर हमें सबसे पहले देखने को मिल जाता है और वैसे दो महीने बाद जह वो पीला पड़ जाएगा यह कबर और अब चिदि अपने स्मार्टफोन को देख लेते ह बाकि फोन में हमें कुछ भी देखने को नहीं मिलता है पॉक्स में तो फटा-फट से फोन को निकाल लेते हैं बाहर और यहाँ पर मैं फोन की बात कुरूं तो मुझे काफी ज़्यादा अच्छा लग रहा है एक एकस्पेंसिब फोन जैसा फील करा रहा है फटा-फट से इ सेट अप गयरा देखते हैं क्या-क्या अंदर फीचर से कि उसके लिए मैं भी काफी ज़्यादा उताव ला हूं और इसको भी निगाल देते हैं फटाक से बाहर के कि यह इसकी स्खुबसूरती को बेकार कर रहा था और वाकई बताओ तो यह स्मार्ट फोन काफी कमाल का दे आब आढ़ा आधा है साथ तुर्व हमारे समार्ट फोन को कर लिते हैं बूट तो यहांप इमारे स्मार्ट फोन को कर लेते हैं दो है और अब चलिए कुछ डीटियल के बारे में बात कर लेते हैं तो राइट हैंड साइट पर हमें जो है वो अपावर ऑन आउप की बटन देखने को मिल जाती है और लेफ्ट हैंड साइट पर हमें वाइलूम अप और डाउन की बटन देखने को मिल जाती है उपर साइट की हमें बात करें तो ऋपर साइड हमें noise cancellation माईक देखने कों मिल जाता है और i-r-blast ने दिया नहीं तो इसके बारे मीं कुछ नहीं बहुत सकता नीचे साइड के अगर हमें बात करें हमें तो लिविदा उसके उसके जेस्ट बगल में हमें माइक का पोर्ट और उसके बाद हमें यहाँ पे सिम एजेक्टर टूल को बाहर निकाल के दिखाऊंगों तो यहाँ पे आप दो सिम कार्ट्स यानि दो नहीरों सिम कार्ट्स आप यूज़ कर सकते हो हाइब्र सिम स्लॉट देखने को मिल जाता है तो यह मुझे कापी अच्छा लगा और मुझे एक बार कमेंट करके जरूर बताना है कि आप सभी का स्मार्ट फोन जो है वो दो सो चापन जी भी आप लोग भर देते हो डेटा से तो कमेंट जरूर करने के बताना और वहीं अगर डिश्पले की बात कर लो तो यहां पिर अप्लीकेशन देखने को मिल है तो यहां पे मुझे पहले सही अप्लीकेशन दिखाई दे रहे हैं अगर आप यहीं चाहोगे तो बड़े आराम से अन इस्टाल कर सकते हो और दूसरी बात है फोन का लूप और वाइस इस फोन काफी गमाल का है, काफी आसम देखने को लगता है, क्योंकि इसकी जो डिजाइन है, साथ ही साथ इसकी जो क्वालिटी है, वो मुझे सबसे जादा अच्छे लेगी, आपको कैसी लेगी, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बातो, तो फाइनली अब चलिए बात कर ले सद देखने को मिल जाती है, साथ ही साथ यहाँ पर जो हमें रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, वो 90 ह कामरा सेट देखने को मिल जाता है और साथ ही साथ हमें यहां पे यह Camerュ पर बहुत कम देखने को मिलता है और अगर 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 कवर के बाद करोगे तो आपको पता ही नीचे लगए कि अगर नॉर्मल कवर के साथ भी रखते हो तो अगर आप इसे किसी भी साइड से टैच करोगे तो यह जो हो लेगा नहीं साथ देखने को मिलता है वो 64 MP pro 32 MP Ryan f2.4 aperture के साथ में आप इस catैस के बारे में हम जदा बात नहीं करेंगे तो वीडियू बहुत बड़ी बन जाएगी उपर यिस में अख अईटियल को ऑटना है, तो पहुत सारी features देखने को मिल जाते है फोटो में आप 10X जूम कर सकते हो और फीचर्स की बात कुरों तो फीचर्स कैमरे के मामले में ओको ने भर भर के दिए हैं साथ ही साथ सबसे कमाल का फीचर्स इसमें हमें जो लगा की Bookie mode के साथ अपनी वीडियो को रिकॉर्ड वीडियो जरूर नाएंगे, ऑवराल कमर कारी कामरे की बात करूं, तो कैमरे में हर एक फीचर से इन्होंने लेस कर रखा है कैमरे को, तो यहां पर गर मैं कुछ डीटियल की बात करूं, तो फरंट कैमरे में बहुत सारी डीटियल्स देखने को मिल जाती है, ब्यूटी मोड़ फोटो हमें देखने को मिल जाती है आप फोन के बात को खोंगी ज्यादा लाइडवेट देखने को हमें ब्लोघा भूल अब चिल यहां पर हमें सबसे पहले चिपसेट लिद्ध को मिलता है मिडियाटेक तरप से डियमेंड संटी ट्वल हंडेड यू और और ये मुझे काफी कमाल का प्रोसेसर लगा और अगर वही इसकी मैं GPU की बात को लूँ तो यहाँ पे जो हमें GPU देखने को मिल जाता है वो Mali G77 MC9 वाले GPU देखने को मिल जाता है अब इस प्रोसेसर पर मैंने काफी ज़ादा देर तक गेमिंग करी है और मुझे कोई problems देखने को नहीं मिली है और प्रोसेसर काफी कमाल का था RAM की बात करूँ तो LPDDR4X RAM देखने को मिल जाता है इस प्रोसेसर की अगर मैं Benchmark के बारे में बात करूँ तो 5,94,444 के आसपास में इसका Benchmark स्कोर आता है और वहीं अगर मैं इसकी यहां पे ColorOS की बात करूँ तो 11.3 का आप देखने को मिल जाता है Android 11 देखने को मिल जाता है आप चलिए बात कर लेते हैं कुछ टेस्टिंग के बारे में तो फटा फट से मैंने यहां पे fingerprint जो है वो सेट अप कर लिया है और मुझे काफी ज़्यादा फास्ट लगा क्योंकि यार बहुत ही ज़्यादा एडवांस है यहां पे आप देख रों मैं इसके इसे टैस्ट करता हूं और यह जो तुरन्थ ही phone को unlock कर देता है तो यहां पे कर लेते हैं इस smartphone का sound test और आप सुनो और इंजाय करो उसके बाद आप मुझे बताना sound quality कैसी है कैसा था यह smartphone कैसा experience था तो experience के बारे में बगर मैं बात कहूं तो कमाल का smartphone था हर एक features के साथ इन्होंने लेस कर रखा इस smartphone को आप चाहे गेमिंग के मामले में देख लो आप चाहे इसे जो है वो normal use के मामले में देख लो आप चाहे camera's के मामले में देख लो काफी कमाल का smartphone था हाला कि इस पे मैं जल्दी हे gaming टेस्ट करूंगा उसके बाद देखते ही इस स्मार्टफोन की कितनी आवकाथ है कितने हैवी हैवी गेम यह जो है स्मार्टफोन अपने आप में चला सकता है और अगर फोन की बाद को तो फोन एक नंबर का था कमाल का स्मार्टफोन था मुझे काफी ज़्यादा पसंद आया आपको कैसा लगा कमेंट सेक्षिन में जरू बताना चलिए मिलते हैं आमने सामने तो आप सभी को अनबॉक्सिंग वीडियो बहुत ही अच्छी लगए गए वीडियो अच्छी लगए हो तो लाइक शेर तो करिएगा ही साथ यसाथ भाई के चल्ड को सस्क्राइब भी करिएगा और हाँ कमेंट सेक्षिन में अपना ओपिनियन जरू लिखना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई एंड सामने राख आयाम साइनिंग आउट